Question number 10 हो गया। क्वेश्चन नंबर 10 का और अच्छा और इजी क्वेश्चन है। क्या दिया हुआ है? Write function and source of the following biomolecules या एलिमेंट। तो पहला बायोमोलिक्यूल है प्रोटीन। देखो यार, प्रोटीन जो होता है, आपको पता है प्रोटीन क्या करता है? प्रोटीन हमारे ग्रोथ डेवलपमेंट के लिए जरूरी है, हमारे टिश्यूज को बनाता है और रिपेयर करता है। तो लिख लो आप लोग, required for growth and development, it form new tissues। और कुछ टिश्यूज जो डैमेज हो जाते हैं उनको रिपेयर करता है, एंड आल्सो रिपेयर देम, उनकी रिपेयरिंग भी करेगा। अब ये बताओ प्रोटीन हम लोगों को मिलता कहां से है? तो प्रोटीन हम लोगों को, प्रोटीन का सोर्स क्या क्या है? तो प्रोटीन के बहुत सारे सोर्स हैं। जैसे हम लोग ये बात जानते हैं, प्रोटीन हम लोगों को मिलेगा फिश से, प्रोटीन हम लोगों को मिलेगा मिल्क से, प्रोटीन हम लोगों को मिलेगा जनरली पल्सेस से, दाल जो होती है उसमें भी बहुत सारे प्रोटीन होते हैं, एटसेट्रा। तो ये काम तो हो गया प्रोटीन का। अब प्रोटीन के बाद यहां पर आता है सेकंड पॉइंट। प्रोटीन के बाद क्या पूछा है? कार्बोहाइड्रेट। तो कार्बोहाइड्रेट हम लोगों को पता है प्रोवाइड एनर्जी, हमें एनर्जी प्रोवाइड करता है, एंड एक्ट एज बायोफ्यूल। ये बायोफ्यूल का काम करता है भैया। जिस तरह फ्यूल गाड़ी को चलाता है उसी तरह हम लोगों को, लिविंग ऑर्गेनिज्म को चलाने वाला जो है ना वो कार्बोहाइड्रेट है। कार्बोहाइड्रेट के सोर्स कहां कहां से मिलता है? तो ये हम लोगों को कहां कहां से मिलता है कार्बोहाइड्रेट? ये हमें मिलेगा राइस में, पोटेटोज में मिलेगा, उसके अलावा शुगर में मिलेगा, शुगर में तो बहुत कार्बोहाइड्रेट होता है, एटसेट्रा। शुगर खुद सुक्रोज है, सुक्रोज is a carbohydrate. फिर इसके बाद आता है थर्ड पॉइंट, फैट। फैट भी एनर्जी प्रोवाइड करता है हम लोगों को, तो लिख लेना आप लोग कहां से मिलता है। तो ये हम लोगों को मिलता है ऑयल से, घी से मिलेगा, एग से मिलेगा, एटसेट्रा। फिर इसके बाद आता है, ध्यान रखना ये भी एनर्जी प्रोवाइड करता है। फिर इसके बाद आता है फैट के बाद कैल्शियम। तो कैल्शियम क्या करता है? कैल्शियम हमारी bones, provide strength in bones and teeth.
हमारी हड्डियों में और दांतों में स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है कैल्शियम। और कैल्शियम कहां से मिलता है? तो कैल्शियम लिख लेना, कैल्शियम हमें मिलता है मिल्क से, ग्रीन लीफी वेजिटेबल, हरे पत्तों वाली सब्जियों से। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 10। यार इतना तो कर लोगे ना, लिख लोगे green leafy vegetables and milk, that's it. अब आते हैं question number 11, determine the expression for zero order. तो पहले मैं साइड हो रहा हूं, नोट कर लो इसे। जीरो ऑर्डर रिएक्शन का एक्सप्रेशन, ये नाम सुना है तुम लोगों ने, कई लोगों ने सर क्या बोल रहे हो आप, जीरो ऑर्डर? ये जीरो ऑर्डर, जीरो ऑर्डर हमने पढ़ा था केमिकल काइनेटिक्स में। जीरो ऑर्डर रिएक्शन उन्हें कहा जाता है जहां पर रिएक्शन का rate does not depends upon concentration of reactant. Short में लिख दिया, अगर रिएक्शन का रेट कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट पे डिपेंड नहीं करेगा, कंसंट्रेशन बढ़ाओगे तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कम करोगे तो भी रेट मतलब स्पीड पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो ऐसा रिएक्शन जीरो ऑर्डर है, सिंपल है। अब जीरो ऑर्डर का एक्सप्रेशन है, देखो नंबर पूरे एक्सप्रेशन के मिलेंगे। तो एक्सप्रेशन ये है कि मेरे पास एक रिएक्टेंट प्रोडक्ट बना रहा है। अच्छा एक बात बताओ, क्या जीरो ऑर्डर में जीरो रिएक्टेंट होता है? इसका आंसर है नो। जीरो ऑर्डर में रिएक्टेंट्स होते हैं, भले ही वो 1 हो, 2 हो, 3 हो, 4 हो या 100 हो, व्हाटएवर, लेकिन इन रिएक्टेंट का कंसंट्रेशन कितना ही बढ़ा दो या कम कर दो, उससे रिएक्शन की स्पीड पर, स्पीड मतलब रेट पर कोई फर्क नहीं पड़ता। तो चलो मैं एक रिएक्टेंट ले रहा हूं, अब मैं रिएक्शन का रेट लिख रहा हूं। तुम लोगों ने सीखा है रिएक्शन के रेट लिखने के दो फॉर्मूले हैं। पहला फॉर्मूला क्या है? Rate is equals to change in concentration upon change in time. Chapter शुरू होते से ये फॉर्मूला पढ़ा है। दूसरा रेट का फॉर्मूला है rate is equals to K square bracket में रिएक्टेंट, और जो रिएक्टेंट है उसका ऑर्डर जीरो है। कौन सा ऑर्डर है? जीरो। इसीलिए इसकी पावर में जीरो लगाना मत भूलना। अगर ये काम कर दिया ना, तुम जीरो लगाना भूल गए तो तुम्हारा काम हो गया। इस क्वेश्चन का तो काम करके आ गए तुम, नंबर नहीं मिलेंगे, ध्यान रखना, जीरो लगाना मत भूलना। इक्वेशन नंबर 2, दोनों इक्वेशन को बराबर कर लेते हैं क्योंकि दोनों में रेट की वैल्यू दी है, तो दोनों रेट की वैल्यू को बराबर कर लेते हैं। On equating both equation, क्या आ जाएगा? माइनस डी स्क्वायर ब्रैकेट में a upon d t is equals to k into square bracket में a to the power 0। जब ब्रैकेट की पावर 0 होती है तो वो ब्रैकेट और उसके अंदर की सारी वैल्यू 1 हो जाती है। क्या हो जाती है? 1। तो उस 1 को तो लिखना नहीं, बचेगा क्या? माइनस डी स्क्वायर ब्रैकेट में a upon d t is equals to k। Equation 3, dt को भेज दो इधर, बहुत इसको पसंद आ रहा है k के साथ जाना तो भेज देते हैं। माइनस डी स्क्वायर ब्रैकेट में a बराबर k into d t, equation number 4। सही है, कुछ मैंने ऐसा काम नहीं करा कि तुम कहो अरे सर ये तो हमने देखा ही नहीं कभी आज तक। बहुत सिंपल है, 0 थी इसकी पावर तो ये पूरा 1 हो गया, बचा k, फिर dt को भेज दिया राइट साइड तो ये हो गया k into D T और इधर बचा माइनस डी स्क्वायर ब्रैकेट में। अब जरूर मैं कुछ ऐसा करने वाला हूं जो तुम कहोगे सर ये तो डायरेक्ट हो गया, Chemistry है भैया, इसमें डायरेक्ट ही करना है। ऑन इंटीग्रेशन, इस लाइन को पढ़ के मैथ्स वाले तो बड़े अरे सर इंटीग्रेशन ये तो आता है, लेकिन बायो वाले थोड़े से परेशान आ जाते हैं। कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये डायरेक्ट आपको करना है। इक्वेशन 4 का जब हम इंटीग्रेशन करते हैं तो आता है minus a is equals to k t plus I. कई बुक्स में आपको c दिखेगा या i दिखेगा, i या c कुछ भी लिख दो वो होता है इंटीग्रेशन कांस्टेंट। तो ये आ गई इक्वेशन नंबर 5 और यहां पे i है इंटीग्रेशन कांस्टेंट। अब देखो when t is equals to 0, हम बात कर रहे हैं शुरुआत की, शुरुआत में जब टाइम बिल्कुल नहीं लगा इस प्रोसेस में, तो t जब 0 है तब a होगा a not, ये जो a दिख रहा है ना ब्रैकेट में, ये a0 हो जाएगा। चलो एक काम करते हैं, t को 0 और a को a0 या a not मानते हैं इक्वेशन नंबर 5 में। फ्रॉम इक्वेशन 5 स्क्वायर ब्रैकेट में a है वो a0 हो जाएगा, is equals to k, t है 0 तो मल्टीप्लाई बाय 0 प्लस i तो plus i। Simple, k into 0 किसी भी वैल्यू में आप 0 का मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर क्या आएगा? सबको पता है, भले ही मैथ्स वाले हों या बायो वाले हों, जिन्हें नहीं पता उनको बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस। k into 0 0 होगा तो फाइनली i बचेगा और इधर क्या बचेगा? माइनस ए not. तो आप देख सकते हो मेरे पास कांस्टेंट की वैल्यू आ गई।
आई की वैल्यू आ गई। अब एक काम करता हूं, कांस्टेंट की वैल्यू को उठाता हूं, रख देता हूं फिफ्थ इक्वेशन में। फिर से फ्रॉम इक्वेशन 5, क्या है equation 5? Minus A is equals to K T plus क्या है आई, और आई की वैल्यू क्या आ गई है माइनस ए not. अच्छा लग रहा है, मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा है सॉल्व करके। अब इसके बाद माइनस ए not को क्या करूं यार, ये दो दो सेम कलर आ गए। माइनस ए not को भेज देता हूं मैं लेफ्ट साइड इधर, तो ये माइनस था इधर प्लस हो जाएगा, क्या आ जाएगा ये ए not minus ए। इसके पहले भेज दो ना यार, माइनस के साइन के पहले, माइनस से पहले ही था, इसके पहले आ जाएगा ए नॉट. इधर क्या बचेगा, इधर बचेगा के टी, बच रहा है। अब एक काम करो, टी को राइट साइड भेज दो। जब टी को राइट साइड भेजोगे तो यहां मल्टीप्लाई में, वहां जाके डिवाइड में होगी भाई, तो ये आ जाएगा डिवाइडेड बाय टी, और इसी के साथ हमारा जीरो ऑर्डर का एक्सप्रेशन होता है कंप्लीट। अब तुमको सर ये कैसे हो गया, ये ए नॉट क्या है तो पता ही नहीं है। भैया ए नॉट का मतलब रिएक्टेंट की शुरू की वैल्यू इनिशियल, और ए का मतलब है फाइनल बाद की वैल्यू। अभिकारक का शुरुआत का जो मान है वो initial value minus final value, initial concentration minus final. और इस इनिशियल माइनस फाइनल को हम लोग ऐसे भी लिखते हैं K is equals to X by T। ये आ गया आपका डेरिवेशन कंप्लीट। थ्योरी की एक लाइन काफी है, डेरिवेशन पूरा जरूरी है, नोट कर लो, प्रैक्टिस जरूर कर लेना इसकी। आपको पता है ये paper थ्री आवर्स में सॉल्व होता है, उसके साथ और वाले क्वेश्चन आप छोड़ते हो, लेकिन हम तो और वाले भी कर रहे हैं तो यार थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन 3 आवर्स नहीं लगेंगे इतना मैं आपको बता रहा हूं। बस अब स्पीड में फटाफट करने वाले हम लोग। क्वेश्चन नंबर 11 हो गया, अब इसका और बचा इसमें करेक्शन है, नोट कर लेना। करेक्शन क्या मैं बता रहा हूं, थोड़ा टाइपिंग में हो गया। What is Arrhenius equation in the form of equation of straight line? Straight line, ठीक है। What will be its slope? इसका स्लोप क्या होगा of graph using this equation. Calculate the activation energy for the decomposition in a reaction in which the value of slope, value of slope नहीं दिए तो उसको लिख लो, value of slope is, correct, value of slope is -9920। यह हमें स्लोप की वैल्यू दे। देखो भैया अरहीनियस इक्वेशन तो हमने पढ़ी है, केमिकल काइनेटिक्स में पढ़ी है, वही K is equals to A E to the power minus E upon R T, याद है। फिर हमने करा इसका डेरिवेशन, तो डेरिवेशन करते गए, इक्वेशन 1 आई 2 आई लॉग लेने के बाद 3 4 5, फिफ्थ इक्वेशन जब आई तो हमने देखा फ्रॉम अरहीनियस इक्वेशन, यार मुझे तो आज भी याद है, मैंने जो नोट्स आप लोगों को बनवाए हैं ना साल भर, उसमें इक्वेशन नंबर 5 आई है अरहीनियस, आप चेक कर सकते हो। तो from Arrhenius equation, equation number 5 जो आई थी ग्राफ के लिए वो ये थी, log K is equals to log A minus EA upon 2.303 R into T। और याद करो मैंने लिखवाया, ब्रैकेट में लिखा भी था फॉर ग्राफ, ये ग्राफ के लिए होती है। कई टीचर्स भी सीखेंगे इससे, अच्छी बात है, that's very good, आप लोग भी सीखो। तो ये है फॉर ग्राफ। इसे हम लोग क्या करते हैं, अब देखो इससे हम ग्राफ बनाते हैं। पहली बात तो ये वन, ये जो अपॉन में t है इसको मैं 1/t भी लिख सकता हूं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, 1 को लिखने से कोई फर्क थोड़ी पड़ता है। ग्राफ लगा लो, इससे ग्राफ निकालो। ग्राफ कैसे निकालोगे, वो y is equals to mx plus c। चलो इतनी डेप्थ में नहीं जा रहे हैं, तो एक काम करते हैं, जब हम ग्राफ प्लॉट करते हैं y axis पे आएगा log के, ये y axis होती है, x axis पे आएगा 1/t minus EA upon 2.303 R। ये पूरा माइनस से लेके और 1/t से पहले का जो चीज है आपको दिख रही है वो स्लोप है, क्योंकि माइनस में है ना तो डिक्रीजिंग स्लोप होगा, ऑब्वियस ही बात है। अब यहां पे क्वेश्चन में बोला है कि यार स्लोप की वैल्यू है, तुम EA निकालो, एक्टिवेशन एनर्जी, तो चलो निकालते हैं। सिंस हमने यहां तक करा, फिर इसके नीचे लिखेंगे हम, है ना, चलो नीचे लिख देता हूं। पहले ग्राफ प्लॉट कर लिया, फिर लिखा since slope is equals to minus 9920, then slope का फॉर्मूला है minus EA upon 2.303 R। Slope की वैल्यू है minus 9920 is equals to minus EA upon 2.303 into R। R दिया जाएगा, नहीं देंगे तो परेशान मत होना, क्योंकि एनर्जी निकालनी है तो एनर्जी जूल में आना चाहिए, तो इसीलिए मैं आर लूंगा 8.314। यूनिट होती है ना 8.314 joules per kelvin per mole। तो परेशान मत होना, आर कांस्टेंट है, दिया जाएगा, वरना लिख लो यार भैया, याद करने में क्या प्रॉब्लम है। अब एक काम करो, पहले तो माइनस माइनस को हटाओ, कैंसिल, इन दोनों को ले जाओ लेफ्ट साइड, तो क्या आ जाएगा 9920 into 2.303 into 8.314।
अब क्या करना, देखो बिल्कुल ध्यान से लिखेंगे पूरा हम, लेकिन काम करेंगे थोड़ा सा बच के, परफेक्ट रहेगा, ध्यान रखना नंबर कहीं कम नहीं होंगे। 2.303 में सिर्फ 2.3 लेंगे, 8.314 में सिर्फ 8.3 लेंगे और उनको आपस में मल्टीप्लाई करेंगे। इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लो, देखो अभी आंसर आएगा 19.09 मल्टीप्लाई बाय 9920, ये आप लोग देख सकते हो। फाइनली 9920। अब आप एक काम करो, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लो यार, मल्टीप्लाई में कोई बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है, मल्टीप्लाई कर लो, आंसर जो आएगा वो जूल्स में होगा, that's it. आप देख सकते हो, आप इसे मल्टीप्लाई कर लो, जब आप कैलकुलेशन करोगे अराउंड 189372.8 जूल्स यहां पे एक्टिवेशन एनर्जी आ जाएगी। और अगर लगे नहीं नहीं सर बहुत बड़ा आंसर है, एग्जामिनर परेशान हो जाएगा, कोई बात नहीं भैया, इसको डिवाइडेड बाय 1000 करना तो आंसर किलो जूल में आ जाएगा, सिंपल है। और इसी के साथ ये क्वेश्चन कंप्लीट होता है। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर हम लोग 12 पर। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, लेकिन मैं पूरा सॉल्व नहीं करूंगा, इजी है यार, बहुत इजी है। Transition metal exhibit variable oxidation state, तो क्यों इतनी सारी ऑक्सीडेशन स्टेट, कभी +2, +3, +4, हाईएस्ट +7 तक चले जाते हैं, और ऑस्मियम तो भाई कुछ करता ही नहीं है, वो +8 तक चले जाता है। तो ये वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट क्यों शो करते हैं, इसका रीजन मैं आपको बता रहा हूं, मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं। Due to less energy gap between NS and N-1d subshell, इन दोनों में कम गैप होता है, ये आगे आप लिख लेना चाहो तो। अब NS के इलेक्ट्रॉन निकलेंगे तो n-1d subshell भी अपने इलेक्ट्रॉन्स देगा, इस वजह से वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं। पहली ट्रांजिशन सीरीज में, फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज, यहां पे सबसे ज्यादा चार्ज शो करता है मैग्नीज। कितना शो करता है मैग्नीज? That is +7। पूरे ट्रांजिशन मेटल में चार चार सीरीज होती है ना, 1 सीरीज 3D, 4D, 5D, 6D, पूरे ट्रांजिशन सीरीज में अमंग ऑल ट्रांजिशन मेटल, पूरे ट्रांजिशन मेटल में हाईएस्ट चार्ज शो करता है ऑस्मियम, that is +8। काम याद रखना बहुत जरूरी है। फिर इसके बाद आता है transition element form easily form alloy. तो भाई एलॉय क्यों आसानी से बनाते हैं? Due to nearly similar atomic radii.
सबसे पहले ये बताओ एलॉय क्या होते हैं? तो एलॉय एक होमोजीनियस मिक्सचर होता है। पहले हम एलॉय की डेफिनेशन लिखेंगे। Alloy is a homogeneous mixture of metal with metal और metal with non metal. Transition metals can easily form alloy due to nearly similar atomic radius. इनका एटॉमिक रेडियस बराबर होता है तभी ये आसानी से एलॉय बना लेते हैं। हो गया क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 का और है difference between lanthanoid and actinoid. बहुत ईजी है यार, बहुत ईजी है। चलो फिर भी मैं एक बार तुम लोगों को शॉर्ट में बता देता हूं। एक तरफ लिख, छोड़ना मत, देखो इजी है मतलब छोड़ना नहीं है। लेंथेनॉइड्स और एक्टिनॉइड्स। देखो लेंथेनॉइड्स में क्या है, मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं, आप चाहो तो इसे फुल बना सकते हो थ्योरी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इनका लास्ट इलेक्ट्रॉन एंटर होता है 4f सब शेल में, इनका लास्ट इलेक्ट्रॉन एंटर होता है 5f सब शेल में। इनकी कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट होती है +3, +3 के अलावा ये +2 और +4 भी शो करते हैं। एक्टिनॉइड्स की भी कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट होती है +3, लेकिन +3 के अलावा +2, +4, +5, +6, यहां तक के +7 भी चले जाते हैं। ये लेस रिएक्टिव होते हैं, ये मोर रिएक्टिव होते हैं, हाईली रिएक्टिव होते हैं। यहां पर promethium only radio active element है, एक अकेला एक लोता रेडियो एक्टिव है। 14 एलिमेंट होते हैं लेंथेनॉइड के, उनमें प्रोमीथियम एक अकेला रेडियो एक्टिव है, बाकी के 13 नॉन रेडियो एक्टिव हैं। और यहां पर ऑल are radio active. देखो भाई शॉर्ट में भी ऐसा लिख रहा हूं ना कि तुम लोग इसी को प्रॉपर बना लो ना, बस आगे पीछे सेंटेंस पूरा कर लो। अब 12th में आ गए हो यार, सेंटेंस तो बना सकते हो ना, वरना मेरे नोट्स देख सकते हो आप, कोई प्रॉब्लम नहीं। आपने जहां भी कोचिंग पढ़ी होगी, स्कूल में देखा होगा, वहां लिखा होगा। इसका आखिरी पॉइंट ये है कि ये कभी भी ऑक्सो आयन नहीं बनाते। लिख देना, they never form oxo ion, they form oxo ion, that's it. हो गया कंप्लीट हमारा क्वेश्चन नंबर 12। इसके बाद आते हैं क्वेश्चन नंबर 13 में, how will you obtain the following from chloroform. हमें क्लोरोफॉर्म से क्या क्या बनाना है। चलो ठीक, क्वेश्चन नंबर 13 में देखते हैं हम लोग। तो क्लोरोफॉर्म से बनाना है कार्बोनाइल क्लोराइड। तो मेरे भाई क्लोरोफॉर्म जो होता है ना CHCl3, अगर हम लोग इसका ऑक्सीडेशन कर दें, ये ऑक्सीडेशन लाइट, सनलाइट या एयर की प्रेजेंस में होता है, तो यहां से 1 हाइड्रोजन और 1 क्लोरीन बाहर भाग जाएगा, क्योंकि इधर से हाइड्रोजन निकला तो बचेगा मेरे पास C, chlorine 1 जा चुका है तो मेरे पास बचेंगे 2 क्लोरीन, और मेरे पास ऑक्सीजन कितने हैं, O2 से पहले हाफ लगा है, 2 का हाफ होता है 1, तो ये आ गया कंप्लीट। ये जो चीज बनी है इसको बोलते हैं फॉस्जीन या फिर Carbonyl chloride. चलिए इसका नेक्स्ट है क्लोरोफॉर्म से एसिटिलीन बनाना है। तो भैया एसिटिलीन बनाने के लिए कुछ मत करो, क्लोरोफॉर्म या आयोडोफॉर्म नाम की जो चीज है उसको सिल्वर के साथ हीट कर दो। जब सिल्वर के साथ हीट करेंगे तो यहां से ये पूरा ग्रुप निकल रहा है, क्या बन गया 6AgCl। Finally क्या बच रहा है CHCH, तो ये बना देगा CH triple bond CH acetylene. फिर इसके बाद ये बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शंस चल रहे हैं, आप इनको गलती से भी मत छोड़ना। अब ऑब्वियस ही बात है यार, सब कुछ इंपॉर्टेंट है तभी तो sample paper में दिया है। फिर इसके बाद आता है क्लोरोफॉर्म से फिनाइल आइसोसाइनाइड, बहुत खतरनाक क्वेश्चन आ गया, इसका नाम कार्बाइल एमाइन रिएक्शन है। अगर मैं लेता हूं बेंजीन एमाइन जिसे एनिलीन बोलते हैं, इसका रिएक्शन कराता हूं क्लोरोफॉर्म और KOH से, तो यहां पर बेंजीन, उसका नाइट्रोजन और कार्बन आपस में मिल जाएंगे। बेंजीन, उसका नाइट्रोजन और कार्बन आपस में मिलेंगे, ट्रिपल बॉन्ड होगा। चाहो तो ऐसे ही लिख दो NC, और अगर चाहो थोड़ा अच्छा लिखना है तो ऐसे लिख दो, एक एरो वाला बॉन्ड है, कोऑर्डिनेट और बाकी है। अब बैलेंस करने के लिए यहां पर 3KOH ले रहा हूं, तो ये बना देंगे 3KCl, और उसके बाद 3KCl के बाद फाइनली हमारे पास क्या बच रहा है, यहां से 1 हाइड्रोजन, यहां से 2 हाइड्रोजन, कुल मिला के 3 हाइड्रोजन, और यहां मेरे पास पोटेशियम जा चुका, OH बच रहा है, कितने बच रहे हैं 3, तो ये आ गया 3OH, और ये बन गया फिनाइल आइसोसाइनाइड। और भैया इस रिएक्शन का नाम है कार्बाइल एमाइन रिएक्शन। चलिए नेक्स्ट, क्लोरोपिक्रिन। क्लोरोपिक्रिन क्या होता है, अगर आप क्लोरोफॉर्म का रिएक्शन कंसंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड से करा दो, जिसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं HONO2, तो क्लोरोफॉर्म को जब नाइट्रिक एसिड से रिएक्शन कराओगे तो क्लोरोफॉर्म का हाइड्रोजन इसके OH को लेकर भाग जाएगा, बना देगा H2O। बच क्या रहा है हमारे पास, carbon with 3 chlorine that is CCl3, और यहां OH चला गया, बचा NO2, तो यह आ गया NO2। इसे बोलते हैं क्लोरोपिक्रिन या नाइट्रोक्लोरोफॉर्म।
और ये रिएक्शन, ये क्लोरोपिक्रिन या नाइट्रोक्लोरोफॉर्म यूज करा जाता है एज अ वॉर गैस। तो आप लोग इसे जल्दी से नोट करो, मैं साइड हो रहा हूं। क्वेश्चन नंबर 13 का जो और आप लोगों को दिख रहा है, इसमें लिखा हुआ है write the reaction of chlorobenzene. हमें क्लोरोबेंजीन का रिएक्शन कराना है। क्या क्या कराना है चलो मैं एक बार देख लेता हूं। पहले क्लोरोबेंजीन का रिएक्शन कराना है क्लोरीन से इन प्रेजेंस ऑफ FeCl3। चलो ये क्लोरोबेंजीन है, ये है हमारे पास क्लोरोबेंजीन। बीच में रिंग लगाना मत भूलना, रिंग नहीं लगाओगे तो काम हो जाना है। इसका रिएक्शन कर रहे हैं क्लोरीन से इन प्रेजेंस ऑफ FeCl3। देखो भैया होगा ये कि क्लोरोबेंजीन जो आपको दिख रहा है, इस क्लोरोबेंजीन पर सबसे पहले निकलेगा बॉन्ड। बॉन्ड निकलने का मतलब यहां जो हाइड्रोजन बैठा था वो जा चुका है बाहर, यहां का हाइड्रोजन निकाला मैंने, मेरे पास 2 क्लोरीन है, पहला क्लोरीन इस बॉन्ड को देने वाला हूं और सेकंड क्लोरीन इस हाइड्रोजन को दूंगा। आने वाला क्लोरीन पहले जुड़ेगा ऑर्थो पोजीशन पे, फिर उसके बाद यही क्लोरीन जुड़ेगा पैरा पे। इतना तो पता है कि ये दो दो प्रोडक्ट नहीं है, एक ही प्रोडक्ट दो हिस्सों में टूट गया। 70% यहां आया, 30% यहां आ गया, सिंपल है। पहले ऑर्थो पे बनेगा फिर पैरा पे आएगा, तो इसका नाम क्या होगा 1,2 डाइक्लोरोबेंजीन और इसका नाम होगा 1,4 डाइक्लोरोबेंजीन, सिंपल है। इसके बाद इसी में क्वेश्चन नंबर 13 का जो और है, इसमें पूछा है फिटिग रिएक्शन। फिटिग, ये भी हेलो एल्केन हेलोरीन चैप्टर का है। फिटिग में क्या होता है, हम लेते हैं क्लोरोबेंजीन की 2 यूनिट, रिएक्शन कराते हैं सोडियम से इन ड्राई ईथर। सिंपल सी बात है ना यार, हेलोजन वाले किसी भी कंपाउंड का रिएक्शन किसी मेटल से कराओगे ना, मेटल चाहे सोडियम पोटेशियम मैग्नीशियम कोई सा भी हो, तो वहां पर तुम्हें लेना पड़ेगा ड्राई ईथर। और जब ये रिएक्शन कराते हो तो ये पूरा ग्रुप भाग जाएगा निकल कर। क्या निकलेगा? सोडियम इलेक्ट्रोपॉजिटिव है तो वो अपने साथ इलेक्ट्रोपॉजिटिव इलेक्ट्रोनेगेटिव को ढूंढेगा, तो इलेक्ट्रोनेगेटिव क्लोरीन, तो ये बना देगा 2NaCl। Finally बचेगा C6H5, इधर और इधर भी बचेगा C6H5, और इसे हम लोग बोलेंगे बाय फेनाइल। ये बन गया बायफेनाइल। और इसी के साथ हमारे क्वेश्चन नंबर 13 का और भी कंप्लीट होता है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 14 पर। क्वेश्चन नंबर 14 को मैं यहीं पर लिख रहा हूं।
क्वेश्चन नंबर 14 में बोला गया है alcohol and phenol contain OH, what is the reason that phenol is acidic and alcohol is neutral. देखो अल्कोहल होता है ROH, phenol होता है बेंजीन विथ OH। अब होता क्या है, यहां पर भी कहानी लगभग वैसी है जो अभी हमने देखी थी कि अल्कोहल में ऑक्सीजन एल्काइल ग्रुप से इलेक्ट्रॉन ले रहा है, बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ शेयर कर रहा है, वो थोड़े से इलेक्ट्रॉन ले रहा है बॉन्ड के हाइड्रोजन से, क्योंकि उसको जितने इलेक्ट्रॉन की जरूरत है वो सब अल्काइल ग्रुप से मिल रहा है, क्योंकि एल्काइल ग्रुप यहां पे शो करता है plus I effect. Plus I वाला ग्रुप जहां जाता है वो ज्यादा से ज्यादा इलेक्ट्रॉन को आगे बढ़ाता है। तो ऑक्सीजन को जितने इलेक्ट्रॉन की जरूरत है वो मिल गए उसको एल्काइल ग्रुप से, इसी वजह से ऑक्सीजन हाइड्रोजन के बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन कम शिफ्ट हुए हैं। बात समझ में आ रही है? आगे बढ़ते हैं। बेंजीन और ऑक्सीजन में से बेंजीन अपनी तरफ ज्यादा इलेक्ट्रॉन खींचता है, अट्रैक्ट करता है, तो बेंजीन इस बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स को ज्यादा से ज्यादा अपनी तरफ लेगा, जिसकी वजह से ऑक्सीजन को इलेक्ट्रॉन की कमी होगी, तो वो इलेक्ट्रॉन कहां से लेगा? हाइड्रोजन से। अगर आप बिल्कुल ध्यान से देख सकते हो वीडियो में, मैंने इधर ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के थोड़े से इलेक्ट्रॉन शिफ्ट करें, एक एरो लगाया, यहां तीन एरो लगाए, क्योंकि यहां ऑक्सीजन हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन ज्यादा शिफ्ट हो रहा है। इसका मतलब यहां पर ऑक्सीजन हाइड्रोजन का बॉन्ड लेस पोलार है, कम पोलार है, प्लस माइनस कम है इसमें, और ये ज्यादा पोलार है, OH bond is more polar. Bond के इलेक्ट्रॉन जितने शिफ्ट होंगे बॉन्ड उतना ज्यादा पोलार और उतना कमजोर हो जाएगा। कमजोर बॉन्ड जल्दी टूटेगा, ये अपना हाइड्रोजन जल्दी निकालेगा, ये अपना हाइड्रोजन देर में निकालेगा। और हमने बचपन से सीखा है कि हाइड्रोजन देने वाला एसिड होता है, जो अपना हाइड्रोजन जल्दी देता है वो ज्यादा एसिडिक होता है, जो देर में देता है वो कम एसिडिक। इसका मतलब यह है कि अल्कोहल होता है लेस एसिडिक और फिनॉल होता है मोर एसिडिक। इसका एक रीजन हो रहा है, आप मेरे नोट्स को देखोगे तो आपको मिलेगा कि फिनॉल बनाता है फिनॉक्साइड आयन जो हाईली स्टेबल है। तो ये दो रीजन है जिसकी वजह से फिनॉल ज्यादा एसिडिक है, आप इसे नोट कर सकते हो। फिर हम बढ़ते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर 14 का और है विक्टर मेयर प्रोसेस। तो Victor Meyer process primary, secondary, tertiary alcohol को पहचानने के लिए करा जाता है on the basis of colour. और कलर कैसे शो करेगा मैं आपको बता रहा हूं। हमारे पास है प्राइमरी अल्कोहल, यहां पर हमारे पास है सेकेंडरी अल्कोहल और एक हमारे पास है tertiary alcohol. Primary alcohol, secondary और टर्शरी जो भी आपको दिए जा रहे हैं, आप पहले इनका रिएक्शन करोगे P plus I2 से, क्योंकि P plus I2 से जब रिएक्शन करोगे तो OH ग्रुप की जगह हेलोजन आ जाएगा। ये बना देगा RCH2I R2CHI और ये बना देगा R3CI। सीधे OH की जगह I आ जाएगा। नाम भी लिख दूं यार तुम लोग वरना कंफ्यूज हो गए। प्राइमरी अल्कोहल, ये और है 13 का और है। अब क्या होगा, जब हमारे पास ये कंपाउंड बनेगा तो इसका रिएक्शन करेंगे हम लोग AgNO2 से, चाहे प्राइमरी का हो, सेकेंडरी का प्रोडक्ट हो या टर्शरी का प्रोडक्ट हो। जब AgNO2 से रिएक्ट करेंगे तो सिल्वर विद आयोडीन सब में निकलेगा, AgI बचेगा RCH2NO2, RCH2 यहां से NO2, यहां पर भी सिल्वर विद आयोडीन AgI निकलेगा, क्या बचेगा R2CHNO2, और यहां पर भी सिल्वर विद आयोडीन निकलेगा AgI और बचेगा हमारे पास R3CNO2। इसके बाद हम इसका रिएक्शन करते हैं HNO2 से। HNO2 को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं HONO। तो जब ऐसे लिखते हैं तो यहां से ये H2 इस O को लेकर चला जाएगा, H2O बना देगा, माइनस H2O। Finally यहां मेरे पास क्या बच रहा है RCNO2, और नीचे के लिए मेरे पास बच रहा है NOH। Carbon को तो 4 बॉन्ड बनाना जरूरी है, इस कार्बन ने आगे एक बॉन्ड बनाया, पीछे एक बॉन्ड बनाया, कितने बॉन्ड की कमी है, 2 बॉन्ड की, तो ये कार्बन नाइट्रोजन आपस में डबल बॉन्ड बना लेंगे। और फाइनली ये जो प्रोडक्ट बना, अगर इस प्रोडक्ट में मैं एल्कली मिलाता हूं, चाहे वो NaOH हो या KOH हो, तो मुझे मिलेगा blood red colour. Red colour मिल गया मतलब प्राइमरी एमाइन कंफर्म है। अब ये यहां पर भी यही काम करता हूं मैं, HNO2 का रिएक्शन करा रहा हूं, जिसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं HONO। तो यहां का H इस पूरे OH को ले जाएगा, क्या बना देगा H2O। Finally मेरे पास बचेगा R2CNO2, क्योंकि मैं H निकाल चुका हूं, और यहां से मेरे पास बचेगा NO।
इसमें जब हम एल्कली मिलाएंगे, चाहे वो NaOH हो या KOH हो, तो हमें मिलेगा ब्लू कलर। ब्लू कलर मिल रहा है मतलब सेकेंडरी एमाइन कंफर्म है। और फाइनली यहां टर्शरी एमाइन में जब हम HNO2 का रिएक्शन कराएंगे तो मेरे भाई यहां पे तो वाटर निकलने का कोई दूर दूर तक चांस नजर नहीं आ रहा है। इस कार्बन पे हाइड्रोजन ही नहीं है, मतलब आगे क्या होगा, नो रिएक्शन। तो इस तरह हम लोग प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी एमाइन को पहचानते हैं by using Victor Meyer method या विक्टर मेयर टेस्ट। आप जल्दी से इसे नोट करो, फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 15 हमारे सामने है। बिल्कुल डरना नहीं है यार, अब ये sample paper एंड हो रहा है, घबराने की जरूरत नहीं है, ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। क्वेश्चन नंबर 15 है, write a brief note on Claisen condensation. देखो मैं आपको एक बात बताऊं, नॉर्मली जब आप क्लासेस में पढ़ते हो ना, यही sample paper अगर हम अपनी क्लास में, रेगुलर क्लास में पढ़ रहे होते तो हमें थोड़ा कम टाइम लगता, लेकिन ऑनलाइन क्लासेस में वीडियोस जब हम प्रिपेयर करते हैं तो यहां थोड़ा सा टाइम प्रैक्टिकली ज्यादा लग जाता है। और एज अ टीचर हम लोगों को वीडियोस बनाने में ऑलमोस्ट डबल टाइम लगता है। चलिए क्लासन कंडेंसेशन देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर 15, क्लासन कंडेंसेशन। देखो होता क्या है, क्वेश्चन में लिखा है राइट अ नोट। नोट का मतलब ये नहीं कि तुम थ्योरी लिखकर आ गए रिएक्शन भूल गए। थ्योरी लिखनी है कि क्लासन कंडेंसेशन में हम लोग लेते हैं बेंजल्डिहाइड, यही चीज थ्योरी फॉर्म में लिख देना। हम लोग लेते हैं बेंजल्डिहाइड और बेंजल्डिहाइड का किसी भी एल्डिहाइड से या उस एल्डिहाइड और उस कीटोन से रिएक्ट कराते हैं जिसके पास होता है अल्फा हाइड्रोजन। क्या होता है? Alpha hydrogen. Alpha क्या है मैं बता रहा हूं, ये फंक्शनल ग्रुप है एल्डिहाइड का CHO, इससे जुड़ा हुआ कार्बन अल्फा कार्बन है और इस अल्फा कार्बन पे तुम्हें जितने हाइड्रोजन नजर आ रहे हैं they all are alpha hydrogen. तो यहां पे होता यह है कि बेंजल्डिहाइड का उस एल्डिहाइड या कीटोन से रिएक्शन कराया जाता है जिसके पास हो अल्फा हाइड्रोजन, और फाइनली जब हम रिएक्शन करते हैं तो ये ग्रुप आप देख सकते हो निकल रहा है, ये CH3CHO था जिसका नाम है एसिटल्डिहाइड, इथेनॉल। रिएक्शन हो रहा है इन प्रेजेंस ऑफ बेस, और जब ये ग्रुप निकल रहा है तो क्या बच रहा है मेरे पास? मेरे पास बच रहा है C6H5CH, उसके दोनों बॉन्ड फ्री दिख रहा है मुझे, और यहां से मेरे पास बच रहा है CH single bond CHO, and this compound is known as cinnamaldehyde. तो आप देख सकते हो ये बन गया सिनेमैल्डिहाइड। हिप्नोटिक दवाइयों में, नींद की दवाइयों में यूज करा जाता है। फिर इसका सेकंड है Benzoin condensation. तो बेंजोइन कंडेंसेशन में भी कोई बड़ी बात नहीं, यहां लेना है बेंजल्डिहाइड की 2 units, first benzaldehyde, second benzaldehyde, और इनको वीक बेस NaCN या KCN के साथ हम लोग रिएक्शन कराते हैं इसकी प्रेजेंस में, और फाइनली एक बेंजल्डिहाइड का हाइड्रोजन जंप करेगा, दूसरे के ऑक्सीजन पे चला जाएगा, बना देगा OH। क्या बनेगा? C6H5CH तो था मेरे पास, इसके ऑक्सीजन पे ये वाला हाइड्रोजन आया तो बन गया OH। फाइनली यहां मेरे पास बच रहा है C, उसके आगे C6H5, और इस कंपाउंड को हम लोग बोलते हैं बेंजोइन। अब इसका और जो है वो देख लेते हैं। Describe the laboratory preparation of acetone with label diagram. देखो यार, एसीटोन की लैब प्रिपरेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्विक विनेगर प्रोसेस बहुत इंपॉर्टेंट है। ये एक बड़ा थियोरेटिकल टॉपिक है, लेकिन इसमें एक रिएक्शन है तो और वाले का रिएक्शन भी बता दूं। लेबोरेटरी में अगर एसीटोन बनाना है तो हम लेते हैं कैल्शियम एसीटेट, हम लोग ले रहे हैं कैल्शियम एसीटेट, और इस कैल्शियम एसीटेट को 30 to 40 ग्राम लिया जाता है। वो रिटॉर्ट होता है ना, गोल सा वो रिटॉर्ट कंडेंसर रिसीवर से जुड़ा हुआ, उसमें लेते हैं 30 to 40 ग्राम और इसको हीट करते हैं, मतलब इसका कर रहे हैं ड्राई डिस्टिलेशन। तो यहां पर निकलेगा ये ग्रुप, क्या निकल रहा है? कैल्शियम के साथ कार्बन और 3 ऑक्सीजन, मतलब यहां पे निकल रहा है CaCO3, और बच क्या रहा है हमारे पास? हमारे पास बच रहा है CH3COCH3, तो CH3CO ये नीचे बच रहा है, ऊपर भी क्या बच रहा है? CH3, और ये जो चीज बन गई इसे कहते हैं एसीटोन। अब एक बार थ्योरी अच्छी तरह लिख लेना, ये तो हो गया इसका शुरू में प्रोसेस और रिएक्शन, इसकी जो कंप्लीट प्रोसीजर है, प्रिंसिपल या थ्योरी जिसे कहते हैं, उसमें आप पढ़ लेना। तो एसीटोन जब बनता है तो वो इम्प्योर होता है, फिर उसको प्यूरिफाई करा जाता है sodium bisulphite, sodium carbonate, calcium chloride जैसे सब्सटेंस है। कैसे करते हैं आपके नोट्स में लिखा होगा, आप इसे नोट कर लो फिलहाल।
चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर 16 पर। 16 है, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, what is Nernst equation. अच्छा तुम लोग कहोगे सर हर क्वेश्चन को तो इंपॉर्टेंट बोल रहे हैं, तो भैया यहां पे हम sample paper कर रहे हैं, वो भी कितने करना है, सिर्फ 3 sample paper करना है, तो एक एक sample paper का एक एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा इन इंपॉर्टेंट में से जो ज्यादा ज्यादा इंपॉर्टेंट है ना उसको मैं अलग से आईएमपी आपको बोलता जा रहा हूं। Nernst equation is one of them. What is Nernst equation? Nernst equation क्या है? तो देखो होता क्या है, ये मेरे पास एक मेटल आयन है, किसी सोल्यूशन में घूम रहा था ये। उस सोल्यूशन में क्या करा, तुम लोगों को एक बात तो पता होगी कि सोल्यूशन में मेटल आयन घूमते हैं, उसी सोल्यूशन में हम मेटल की इलेक्ट्रॉड लेते हैं। तो मेटल आयन जो घूम रहा है, इन मेटल आयन को मैंने n number of electron दिए, क्योंकि प्लस भी n है तो माइनस n लिए, और इन दोनों को कैंसिल करके मेरे पास आ गया मेटल। अब फाइनली मैं लिखूंगा नर्स्ट इक्वेशन। तो नर्स्ट इक्वेशन क्या है, E cell is equals to E naught cell minus RT upon NF ln, ln होता है नेचुरल लॉग, और लॉग के बाद आता है प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट। याद रखना प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट, लेकिन प्रोडक्ट को देख लो, क्या प्रोडक्ट पे कोई प्लस माइनस दिख रहा है? अगर नहीं दिख रहा तो उस प्रोडक्ट को मत लिखना, उसकी जगह लिखना 1 अपॉन रिएक्टेंट का कंसंट्रेशन। मुझे रिएक्टेंट दिख रहा है M, जिसपे n number of plus है। प्रोडक्ट का कंसंट्रेशन अपॉन रिएक्टेंट का कंसंट्रेशन, लेकिन वो प्रोडक्ट जिसपे प्लस हो डिवाइडेड बाय वो रिएक्टेंट जिसपे प्लस हो। अगर प्लस वाला रिएक्टेंट भी नहीं होता तो हम उसकी जगह भी क्या लिखते, 1। ये आ गई इक्वेशन नंबर 1। यहां पे R क्या है, T क्या है, थोड़ा सब्र रखना, मैं बिल्कुल क्लियर करूंगा। E होता है इलेक्ट्रोड पोटेंशियल और E not होता है standard electrode potential. R is a gas constant, T temperature, N होते हैं नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन और F होता है फैराडे। अब यहां पर हम लोग एक बात जानते हैं कि Ln है नेचुरल लॉग और ये बराबर होता है 2.303 लॉग बेस 10 के। तो Ln की जगह मैं लिख रहा हूं 2.303, तो ये आ जाएगा E cell is equals to E naught cell minus RT upon NF। Ln की जगह मैं लिख रहा हूं 2.303 लॉग बेस 10। बेस पे 10 लिखना हो तो लिखो, वरना कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि ये बात क्लियर है कि Chemistry में बेस 10 ही लेते हैं हम लोग, फिजिक्स एंड Chemistry में। इक्वेशन नंबर 2। अब यहां पर R होता है कांस्टेंट, जिसकी वैल्यू होती है 8.314 joules per kelvin per mole. T है टेम्परेचर, और नॉर्मली टेम्परेचर आप कितना लेते हो, 298 केल्विन। F है फैराडे कांस्टेंट, कितनी वैल्यू होती है इसकी, 96,500 कूलम्स। और N का मतलब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन या आयन, जितना भी चार्ज हो वो N होगा या इलेक्ट्रॉन, कुछ भी एक देखना N आ जाएगा, सिंपल है। अब मैं कर ये रहा हूं कि मैं इन सबकी वैल्यूज रख देता हूं इक्वेशन नंबर 2 में, तो क्या आ जाएगा मेरे पास, E cell is equals to E naught cell minus 2.303 into 8.314, R की वैल्यू रख दी, T रख देता हूं 298 डिवाइडेड बाय N की कोई वैल्यू फिक्स नहीं है तो N को छोड़ देते हैं, F की वैल्यू कितनी है 96,500 log 1 by Mn positive. अब फाइनली मैं इन सबको जब कैलकुलेट करता हूं 2.303, ये सारी वैल्यूज जब मैं कैलकुलेट करता हूं, मल्टीप्लाई डिवाइड करता हूं, तो मेरे पास यहां पर आएगा आंसर इसका E cell is equals to E naught cell. इन सबको कैलकुलेट करने के बाद 0.059 divided by N log 1 upon Mn positive. तो ये आ गई है भैया हमारी नर्न्स्ट इक्वेशन। और E not cell को कैलकुलेट करने का फॉर्मूला होता है E naught cathode minus E naught anode. मैं आपको इस बात की गारंटी दे रहा हूं कि अगर आप मेरे रेगुलर बैच के मेंबर होते हैं तो ये कॉन्सेप्ट आपको बहुत अच्छी तरह समझ में आता। अभी मजबूरी है यार, टाइम की लिमिटेशन है, वैसे ही इतनी लेंथ बढ़ चुकी है और एक एक क्वेश्चन करवा रहा हूं मैं, तो मुझे ये डायरेक्ट करवाना पड़ रहा है, बट स्टिल आप एक बार देख लो और समझ लो इसे। क्वेश्चन नंबर 15 का और हम लोग देखते हैं, हो गया। 16 का और हम लोग देखते हैं फैराडे लॉ ऑफ इलेक्ट्रोलाइसिस। यार बहुत ईजी है यार, बहुत ईजी है, तो तुम लोगों को बनना चाहिए। फैराडे लॉ ऑफ इलेक्ट्रोलाइसिस में टू लॉ हैं, जहां पे फर्स्ट लॉ में डायरेक्ट हमें फॉर्मूला लिख रहा हूं, डेरिवेशन नहीं कर रहा हूं, आता है W is equals to ZIT। Z होता है इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंस, I होता है करंट इन एम्पियर और T होता है टाइम इन सेकंड। और इसी फॉर्मूले में अगर Z नहीं दिया जाए तो हम लिखते हैं E by 96,500 into IT। I होता है करंट और T होता है टाइम। तो ये Faraday first law of electrolysis में था। Faraday second law of electrolysis से हम ये सीखते हैं कि amount of current is directly proportional to equivalent mass, amount of substance is directly proportional to equivalent mass of substance। और फॉर्मूला आता है W1 upon W2 is equals to E1 upon E2। तो अगर किसी को प्रॉब्लम आए, क्योंकि मैंने ये ज्यादा डिस्कस नहीं करा, इजी है, अगर उसके बाद भी प्रॉब्लम आए तो आप बता देना, कोशिश करूंगा मैं उसको सॉल्व करके बताऊं आपको।
फिर इसके बाद आता है question number 17, write formula and structure of 5 oxo acid. देखो यार ऑक्सो एसिड सल्फर और फास्फोरस के जरूर याद करना। 5 ऑक्सो एसिड पूछा है सल्फर के, तो मैं उसके फॉर्मूले लिख रहा हूं। सल्फ्यूरिक एसिड, अब क्या है सल्फ्यूरिक एसिड कहलाता है ये। अगर मैं सल्फ्यूरिक एसिड में एक सल्फर बढ़ा दूं और एक ऑक्सीजन कम कर दूं तो ये कहलाएगा थायो सल्फ्यूरिक एसिड, सही है, सल्फ्यूरिक एसिड। फिर एक हमने पढ़ा था सल्फ्यूरस एसिड, ठीक है, सल्फ्यूरस एसिड ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे कहते हैं कैरोज एसिड या फिर परऑक्सो मोनो सल्फ्यूरिक एसिड। और इसी का एक भाई है, बड़ा भाई है, मार्शल एसिड। अब ये बड़ा भाई इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि ये परऑक्सो मोनो था तो ये परऑक्सो डाइसल्फ्यूरिक एसिड है, परऑक्सो डाइसल्फ्यूरिक एसिड। देखो यार तुम ऐसे मत लिखना, तुम वैसे लिखना जैसे नोट्स में मैंने बताया, बहुत अच्छी तरह से एक टेबल बनाना है, सीरियल नंबर, उसके बाद फॉर्मूला, फिर नेम, फिर स्ट्रक्चर और बेसिसिटी, बेसिसिटी है ना, तो इस हिसाब से कर लेना। ये तो मैं एक सिंपली डिस्कस कर रहा हूं आप लोगों से। कितने हो गए, 5 हो गए, ठीक है। एक और ले लेते हैं, ओलियम, H2S2O7 oleum, ठीक, इसे ये आ गया हमारे पास ओलियम। तो इस तरह से आप देख सकते हो, इनके स्ट्रक्चर आप देख लेना, बहुत ईजी है, ज्यादा प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। अब इसके बाद आते हैं, मैं जल्दी जल्दी नहीं खींच रहा हूं, बिल्कुल आप परेशान मत होना, मैं बिल्कुल सही तरीके से आप लोगों को ये सारी चीजें बता रहा हूं। हाँ, स्ट्रक्चर वाली बात है, देख लेना, बहुत ईजी है। क्वेश्चन नंबर 17 में व्हाइट, और भैया ये थोड़ा टाइपिंग में मिस्टेक थी, करेक्ट कर लेना। Compare properties of white phosphorus and red phosphorus. White बहुत रिएक्टिव होता है, रेड लेस रिएक्टिव होता है। व्हाइट अनस्टेबल होता है, रेड स्टेबल होता है। व्हाइट पॉइजनस होता है, रेड होता है नॉन पॉइजनस। व्हाइट की स्मेल होती है गार्लिक लाइक, लहसुन की जो स्मेल है ना वो व्हाइट में होती है, रेड की कोई स्मेल नहीं होती। व्हाइट फॉस्फोरस यूज करा जाता है जनरली रेड किलर्स में या कुछ एक्सप्लोसिव सब्सटेंस में, और रेड फॉस्फोरस यूज करा जाता है मैच स्टिक्स में। हो गया 5 point. Explain with example. Germicide, देखो यार जर्मिसाइड बेसिकली एंटीसेप्टिक या डिसइंफेक्टेंट दोनों जर्मिसाइड में आते हैं, क्योंकि जो जर्म्स को मारता है वो जर्मिसाइड है। एंटीसेप्टिक का एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है, Dettol, Savlon, tincture of iodine, सबको पता है। डिसइंफेक्टेंट क्या है? डिसइंफेक्टेंट वो होते हैं जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म को मार देते हैं, लेकिन इनको स्किन पे यूज मत करना कभी, जैसे फिनाइल या 1% solution of 0.1% solution of phenol.
एंटीसेप्टिक क्या है? तो एंटीसेप्टिक वो दवाइयां होती हैं जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म से यूज करके बनाई जाती हैं और किसी other type of micro organism को मारा जाता है। हमने पढ़ा हुआ है एंटीसेप्टिक में स्ट्रेप्टोमाइसिन, टेट्रासाइक्लिन, और पहली एंटीसेप्टिक जो थी वो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने बनाई थी, पेनिसिलिन। सॉरी क्या बोल रहा हूं, ये एंटीबायोटिक बोल दिया मैंने, जल्दी जल्दी में कुछ ज्यादा ही हो गया। एंटीसेप्टिक वो केमिकल्स हैं जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म को मारते हैं और स्किन पे यूज कर सकते हैं, जैसे Dettol, Savlon, tincture of iodine etcetera. तीसरा पॉइंट है एंटीबायोटिक। एंटीबायोटिक वही जो मैं पहले बोल गया, एंटीबायोटिक वो दवाइयां हैं जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म से बनाई जाती हैं to kill other type of micro organism. Example में आएगा penicillin, streptomycin, tetracycline etcetera. Analgesic दर्द निवारक, पीड़ाहारी, पेन किलर्स, ठीक है। फिर आता है आर्टिफिशियल स्वीटनर्स। तो पता है यार, ये आर्टिफिशियल स्वीटनर वो होते हैं जिनकी कैलोरिफिक वैल्यू जीरो होती है, जो डायबिटीज के पेशेंट्स को दिए जाते हैं या बच्चों के लिए यूज करे जाते हैं फूड प्रोडक्ट में। इसके एग्जाम्पल बहुत सारे हैं, आप लोग देख सकते हो। शुगर फ्री भी इसी में आता है, जिसको एस्पार्टेम भी बोलते हैं। एंटीहिस्टामिन, एंटीहिस्टामिन वो दवाइयां हैं जो एलर्जी को रोकती हैं, हिस्टामिन को बनने से रोकती हैं। डिटर्जेंट, डिटर्जेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, पढ़ लेना डिटर्जेंट आप लोग, कैटायनिक एनायनिक विथ एग्जांपल्स। और सल्फर ड्रग, ये भी एंटीबायोटिक की तरह ही काम करती है। तो मेरे प्यारे M.P board वाले बच्चों, थोड़ा सब्र रखो यार, जल्दी बिल्कुल मत करना। इसी तरह हम लोग हमारा आज का sample paper का डिस्कशन कंप्लीट करते हैं। कुछ क्वेश्चंस जो मैंने वर्ड टू वर्ड एक्सप्लेन नहीं करे, डायरेक्ट लिखे। अगर आपको प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट करना, मैं कोशिश करूंगा, बिल्कुल कोशिश करूंगा उनके आंसर्स आप लोगों तक पहुंचाने के लिए। तो फाइनली आज टाइम भी ज्यादा हो गया, आज के sample paper को हम करते हैं कंप्लीट। आप लोग हमारे नेक्स्ट sample paper को कल आप देख सकते हो और बिल्कुल पॉजिटिव अप्रोच के साथ तैयारी में लगे रहो, लगे रहो, लगे रहो, क्योंकि जितनी तुम मेहनत करोगे, एफर्ट लगाओगे, एग्जाम उतना अच्छा होगा। और उसके अलावा कुछ मत सोचो, बस ये सोचो कि तुम्हें 90 प्लस लेकर जाना है, थ्योरी में 70 में से 65 प्लस लेकर जाना है, और डेफिनेटली ये एम अगर सेट करोगे तो उसको अचीव भी करोगे। डबल ट्रिपल चीजों को मत ध्यान देना, एक ही चीज दो अलग अलग जगह लिखी है। जैसे मान लो एक क्वेश्चन है, सपोज ये एंटीबायोटिक ही है, तो एंटीबायोटिक मैंने बताई, फिर बुक में देखी तो लैंग्वेज में थोड़ा सा डिफरेंस लगा, फिर तुमने कहीं और नोट्स देख लिया तो लैंग्वेज में डिफरेंस लगा। तो मेरे भाई परेशान मत होना, एक ही टॉपिक की अलग अलग लैंग्वेज हो सकती है, लेकिन कॉन्सेप्ट क्या है, टॉपिक बता क्या रहा है वो देखो। लैंग्वेज पे, वर्डिंग्स पे ध्यान ज्यादा मत दो।
क्योंकि एक ही टॉपिक जब 10 अलग अलग पब्लिकेशंस की बुक आती है ना, तो उनमें अलग अलग लैंग्वेज में लिखा रहता है। ठीक है, तो आप बिल्कुल मत परेशान हो। आज के इस टॉपिक को कंप्लीट करते हैं। That's all for today, thank you very much. और भैया अपने फ्रेंड्स के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर करो, क्योंकि कुछ ही दिन, 2 4 5 दिन बचे हैं हमारे पास, और हम जितना भला कर सकते हैं उतना अच्छा है। क्योंकि मैं आपको बता रहा हूं, ये 3 सैंपल्स paper डेफिनेटली जिसने Chemistry साल भर नहीं भी पढ़ी ना, अगर वो ये कर लेगा तो फाइनल एग्जाम में बहुत कुछ करके आएगा। और आप लोग जिन लोगों ने साल भर मेहनत करी है उनके लिए तो ये एक बहुत बड़ी पॉलिश है, आपके मार्क्स को और ऊपर लेकर जाएगी। चलिए तो मिलते हैं कल अपने नेक्स्ट sample paper के साथ। तो आप इंजॉय करें अपनी पढ़ाई के साथ। That's all for today, thank you very much.